केंदर सरकार के और से आम लोगों को बैंक से जोडने के लिए शुरू की गई प्रधान मंत्री जंधन योजना के 10 साल पूरे हो गए है 15 अगस 2014 को एतिहसिक लाल किले से इस योजना का एलान किया था इस योजना की शुरूवात 28 अगस 2014 को पूरे देश भर में की गई थी जिसके बाद से अब तक 51 करोड से जादा अकाउंट खुले हैं वहीं इन में से 10 करोड से जादा बैंक अकाउंट डियक्टिवेट हो चुके हैं हिरानी की बात तो ये है कि इन बंद हुए बैंक अकाउंट में करीब 12,000 करोड रुपे जमा है इन रुपेयों को लेने वाला कोई नहीं है वित्यमंतराले की और से इस बारे में जानकारी दी गई है बता दें कि इस योजना के जरिए गाउं से दूर दराज के इलाकों में रहने वाले लोगों को फाइनेंशिल सिस्टम से जोडा गया है इस योजना ने गरीबों को सरकारी योजना में फाइदा दिलाने में एहम भूमी का निबाई है जन्दन खातों ने डाइरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम की सफलता में बड़ा योगदान दिया था मोधी सरकार की जन्दन योजना काफी लोगप्रिय है कोई भी गरीब इसमें अपना खाता खुलवा सकता है रिपोर्ट के अनुसार 10 साल के अंदर 10 करोड जन्दन अकाउंट बंध हुए है जिन में 12,789 करोड रुपे जमा है इन बंध खातों में 4 करोड 93 लाक अकाउंट महिलाओं के है इन खातों के बंध होने के कई कारण है हलाकि इसका अकाउंट होल्डर से कोई सीधा संबंध नहीं है इसका एक कारण कई महिनों से खातों में ट्रांजेक्शन नहीं होना भी है RBI के दिशा निर्देशों के अनुसार अगर खाते में 2 साल से जादा समय तक कस्टमर कोई लेन देन नहीं करता है तो बजट और चालू खाते को निश्क्रिये माना जाता है बैंक इन निश्क्रिये खातों के प्रतिशत को कम करने का प्रयास कर रहे हैं बता दे कि जंदन खातों में नियुन्तम राशी रखने की जरूरत नहीं पड़ती है अगर आपका भी बैंक अकाउंट डियक्टिवेट हो गया है तो आप इसे दुबारा चालू भी करा सकते हैं इसके लिए आपको बैंक में जाकर खाते को दुबारा एक्टिवेट कराने का एप्लिकेशन देना होगा इसके बाद आपको KYC की प्रक्रिया पूरी करनी होगी इसके बाद ही आपका बैंक अकाउंट फिर से एक्टिवेट हो जाएगा धन्यवाद